हेलो दोस्तों माई यूट्यूब चैनल मेडिकोड डापर आपका स्वागत है तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले जो रास्तान बीएमेस परस्टेर है उसके एक्जाम के बारे में किसके जो एक्जाम है वो खब होंगे कब तक संभावना है एक्जाम होने की कि इसका कोई official announcement हुआ या फिर नहीं हुआ इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में इस लगा इस वीडियो इंपोर्टेंट होने वाला इसलिए वीडियो को एंट तक दे के और बिल्कुल भी skip ना करें ओके दोस्तों और एदे हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले चूंकि इस चैनल पर आपको ऐसे ही medical से related accurate information सब्सक्राइले मिलती रहेगी ओके दोस्तों तो वीडियो के स्टार्ट करते हैं बिना देर किये ही वीडियो के इंट तक बने रहे हैं हेलो दोस्तों तो आप सबको पता है वैसे तो रास्तान BMS फर्स्ट एर एक जम के बारे में कोई official announcement या कोई official schedule जो है वो release नहीं किया अभी तक तो लेकिन हम मांगके चल सकते हैं BMS फर्स्ट एर के जो exam में वो januari के last week में या फिर फरोड़ी के पर्स्ट एर पर्स्ट वीक में होने की ज़्यादा सम्मावना है क्योंकि MBBase के जो First Air के एक्जाम में वो भी जनौरी और फरोरी में हो रहे हैं तो आप मान के चलो कि आपके एक्जाम भी जनौरी और फरोरी में होने की ज़्यादा सम्माऊना है तो आपको जो तैयारी है वो जनौरी और फरोरी की साब से ही करनी है अगर एक्जाम आगे किसकता है तो अच्छी बात है आपके तैयारी और अच्छी होगी लेकिन यदि एक्जाम जो जनौरी और फरोरी में ही होती है तो फिर आपके लिए दिक्कत हो जाएगी यदि आप तयारी नहीं करोगे तो ओके दोस्तों तो आपको जो अपनी तयारी करनी है वो जनौरी और फरोरी की साफ से आपको तयारी करनी है और जनौरी फरोरी के लिए आपको तयार होना है अगर इसके बार में कोई भी official announcement होता है और कोई भी official schedule release होता है तो उसका update हमारे चेनल पर आपको सबसे पहले मिल अपडेट के साथ